रिष्टे आप अपने जीवन में कैसे चाहते हैं? समरिधी में आप क्या चाहते हैं? किस तरह का घहर, किस तरह की लाइफिस्टाइल, क्या सब कुछ जो आप चाहते हैं? कितनी उमर तक आप जीना चाहते हैं? आप देश के लिए क्या करना चाहते हैं? वो जो कुछ भी आप करना चाहते हैं, बाहर की इस दुनिया में करते वे पाना चाहते हैं, देखना चाहते हैं, वो सब कुछ आपको पहले अपने अंदर करना पड़ेगा, और होते वे देखना पड़ेगा, यहने कि एक imaginary world आपको अपने अंदर create करना पड़ेगा, जो भड़ा हुआ हो different images से, कौन सी images, जो आपको pleasure दे रही हों, जो आपको खुशी दे रही हों, आपकी मन्चाही बनाई हुई दुनिया, हलो, अब तक मैं पहुँच रहा हूँ, यहने कि इस बाहर की दुनिया के बारे में tension लेने की जुरूत नहीं, क्योंकि यह तो परिणाम है, बीज जो लगेगा पहले, चिंता इस बात की नहीं करनेगी, फल फूरूट किसके आएंगे, वो तो obviously clear है, जो लगेगा, समय के साथ में, वो ही निकलेंगे एक दिन, तो बाहर की दुनिया परिणाम है, लेकिन अगर वो अंदर आपने clear नहीं किया, then problem है, तो आपको सबसे पहले, अपनी मनचाही दुनिया कहां बनानी है, अपने अंदर बनानी है, अपने अंदर के संसार में, जो सब कुछ connected है, हर जगे, और clear picture त्यार करने हैं आपको, confusion नह मैंने आपको जो बताएं कि आपको अपने आपको उन कलपनाओं के जरीए, उन images के जरीए, ये बताना पड़ेगा कि मुझे life में क्या, और ये उसको follow करें क्योंकि ये important जी जो कोई follow करता है, तो importance बताने के लिए आपको ये बताना पड़ेगा कि ये मुझे क्यों, और इसली और वो pick कर लेगा, बस यही तक का main खेल है, ये अगर हो गया, तो फिर आगे वाली pictures को चिंता करने की जुरूत नहीं है, और हमें से जितने लोग भी यहां पर हैं, successful लोग, आप विश्वास कीजिए, अगर हम से कोई 12 साल पहले पूछता कि network कैसे वनेगा इतना बड तो उस कैसे का जवाब 12 साल पहले मेरे पास नहीं था, कौन आएगा, कहां से आएगा, मेरे पास उसका जवाबी नहीं था, बस मेरे पास मेरी अंदर की दुनिया थी, कि मुझे यह चाहिए, और मुझे विश्वास था, कि उपर वाला, उपर की energy मेरे साथ connected है, तो जो मैं चाहूँगा, मेरे लिए होगा, मेरे लिए प्रकरती करेगी, तो उसका तरीका है step by step, कि हम अपने आपको इतना internal शांत बनाना पड़ेगा हमको, कि हमारे जो past bad experiences हैं भी, जो collections हैं, जो bad programming पड़ी हुई है, awareness is a process जिसके जरीए से हम समझ सकते हैं, और हमको decision लेने में वदद मिलेगी कि इन चीज़ों का effect अब मुझे नहीं सोचना, मैं कब fail हुआ, कौन fail हुआ, कितने लोग इस business में आगे fail हुए, कितने लोगों ने छोड़ दिया, उस बाद से मेरे कोई concern नहीं है, मेरे से शुरू हो रही है, और अब मुझे आद से अपने भविश्य की नीव आज डालनी है, बस इस बात से मेरा मतलब है, मुझे आज से, आज तक क्या हुआ, कोई फरक नहीं पड़ता कि आज मैं कहां पर हूँ, आज से मुझे सरफ ये decide or declare करना है, कि आने वाले इस वक्त में, मैं कहां पर खड़ा हूँगा, और मेरी जिन्दगी का आयाम क्या होगा, पर लगातार ये energize करने से मेरा subconscious मुझे अपने आप support करेगा, किस प्रकार से ये universe support करेगा, किस प्रकार से ये मुझे, अब, if I am committed, if I am focused, तो ये मुझे अपने आप ideas देना शुरू कर देगा, what should I do, right, so जब decision inside होगा, किस बात का future के निर्मान का, इस बात की सोचे बगयर के क्या नहीं हूँ, क्या background है, फरक नहीं पड़ता, and it happens in everything, आपके relation के बारे में भी यही सिधान्त काम करेगा, आपका relationship जिस से आप बनाना चाहते हैं, अपने परिवार अपने लिए significant look, अब आपसा अच्छा नहीं है, भूल जाए आज अभी इस समय अब तक क्या हुआ, start focusing, start believing, अब जो चहिएं, उस पर विश्वास करना शुरू कर दीचे,